Hello student, welcome to Ashish classes P C M P C B. बच्चों आज के लेक्चर में हम पढ़ेंगे ईथर के बारे में, ठीक है। इससे पहले लेक्चर में हमने अल्कोहल पूरा कंप्लीट कर लिया। अब हम लोग ईथर की ओर बढ़ेंगे और ईथर को बिल्कुल बेसिक से जानेंगे कि ईथर होता क्या है, उसका nomenclature क्या होता है, आइसोमेरिज्म क्या होता है, ठीक है। तो सबसे पहले हम ईथर की बात करते हैं बच्चों। तो ईथर का जो फंक्शनल ग्रुप होता है वो single bond O single bond होता है, ठीक। ये ईथर का फंक्शनल ग्रुप होता है बच्चों, ठीक है। अब ईथर में बेसिक इंपॉर्टेंट क्या है, तो सबसे पहले हमें nomenclature पता होना चाहिए कि ईथर का nomenclature क्या होता है, यानी उसको कॉमन सिस्टम में हम किस नाम से जानते हैं, आईयूपीएसी सिस्टम में हम ईथर को किस नाम से जानेंगे, ठीक है। तो अगर हम बात करते हैं कॉमन सिस्टम, और कॉमन सिस्टम को भी दो पार्ट में डिवाइड कर दिया गया है, ठीक। एक तो आ जाता है तुम्हारा सिमेट्रिकल ईथर और दूसरा आ जाता है हमारा अनसिमेट्रिकल ईथर। सबसे पहले बच्चों हम बात करेंगे कि अनसिमेट्रिकल ईथर होते क्या हैं। अनसिमेट्रिकल ईथर मतलब होता है these are named as di alkyl ether, यानी इनको हम डाई एल्किल ईथर के नाम से जानते हैं और ये चैन के फॉर्म में होते हैं, ठीक। जैसे तो डाई एल्किल, तो यहाँ पर जैसे क्या दिया गया C H three single bond O single bond C H three, तो ये क्या हो जाएगा। अब देखो डाई मेथिल, दो बार मेथिल लगा हुआ है, एक यहाँ पे एक यहाँ पर, तो क्या हो जाएगा डाई मेथिल, और ये ईथर का फंक्शनल ग्रुप है तो डाई मेथिल ईथर हो गया। वैसे ही देखो पहले सी टू एच फाइव जुड़ा हुआ है और इधर भी सी टू एच फाइव, तो दो सी टू एच फाइव जुड़े, सी टू एच फाइव का मतलब एथिल, तो यहाँ पर डाई एथिल और यहाँ पर किससे जुड़े हुए हैं, ईथर से, तो डाई एथिल ईथर। थर्ड में बात करते हैं तो यहाँ पर देखो फेनिल से जुड़े हुए हैं, ठीक है, और इधर भी सी सिक्स एच फाइव जुड़ा हुआ है, तो डाई फेनिल ईथर हो जाएगा बच्चों। तो ये था हमारा अनसिमेट्रिकल ईथर, जिनको हम लोग डाई एल्किल ईथर के नाम से बच्चों जानते हैं, ठीक है। उसके बाद बच्चों बात करेंगे हम लोग अनसिमेट्रिकल ईथर। अब अनसिमेट्रिकल ईथर होता क्या है बच्चों, हम इसको जानेंगे। तो बच्चों अगर अनसिमेट्रिकल ईथर की बात करें तो इसमें क्या होता है कि small alkyl group is written first. जैसे देखो अगर किसी भी एल ईथर से दो एल्किल ग्रुप जुड़े हुए हैं, ठीक है, तो हम क्या करते हैं, जो स्मॉल एल्किल ग्रुप होता है उसको पहले, उसका नाम पहले नोट करते हैं और जो लार्ज एल्किल ग्रुप होता है उसका नाम बाद में नोट करते हैं। वही बताया गया, then name of larger alkyl group written, ठीक, पहले स्मॉल फिर लार्ज। जैसे C H three single bond O single bond C two H five, तो इसमें स्मॉलर एल्किल ग्रुप क्या है, मेथिल, तो मेथिल और फिर उसके बाद लार्जर एथिल ईथर, ठीक।
यहाँ पर देखो C two H five single bond O C three H seven, तो ये छोटा है तो इसको क्या लिखेंगे, एथिल, और सी थ्री एच सेवन क्या हो जाएगा, प्रोपिल ईथर। ठीक, आगे देखो यहाँ पर C H three O C H single bond C H three और इधर single bond C H three, तो क्या हो जाएगा, मेथिल आइसोप्रोपिल ईथर। एक तो पहले क्या होगा, मेथिल, भाई जो स्मॉल ग्रुप होगा उसको पहले लिखेंगे, और यहाँ पर जो आइसोप्रोपिल दिया गया है वो लार्ज है, तो यहाँ पर आइसोप्रोपिल ईथर। ठीक है, ये चीज़ आपको समझ में आई होगी। I think आपको सिमेट्रिकल ईथर और अनसिमेट्रिकल ईथर समझ में आया समझ में आया। अगर कोई डाउट है तो आप कमेंट करके जरूर पूछिएगा। आपके बोर्ड एग्जाम दो हज़ार पच्चीस के लिए केमिस्ट्री में टॉपिक बहुत इंपॉर्टेंट है, तो बड़े ही ध्यान से समझिएगा। और देखो नोट्स आप ऐसे ही बनाते जाइएगा, मैं इसीलिए बोर्ड पे लिख देता हूँ ताकि आपको नोट्स बनाने में कोई दिक्कत ना हो, राइटिंग राइटिंग सारी चीज़ें आपको समझ में आ जाए। आपको ऐसे ही समझ समझ के नोट अपने बना लेना है। दो चार बार जब आप बच्चों प्रैक्टिस करेंगे तो आपको सारी चीज़ें समझ में आएंगी। अब देखो आईयूपीएसी सिस्टम में हम इसका नाम कैसे लिखेंगे, तो देखो आईयूपीएसी सिस्टम में ethers are classified as alkoxy. ठीक है, इनको एल्कोक्सी के नाम से क्लासिफाइड करते हैं या एल्कोक्सी बोलते हैं। ठीक है, जैसे C H three single bond O C H three, तो यहाँ पर क्या है, मेथॉक्सी मेथेन। ठीक है, एल्कोक्सी यानी मेथॉक्सी मीथेन। अब यहाँ पर देखो जैसे दिया गया C H three O single bond O single bond C two H five, तो ये क्या है, मेथेन जुड़ा हुआ है, तो मेथॉक्सी मेथॉक्सी एथेन हो जाएगा यहाँ पर। ठीक है, मेथॉक्सी एथेन। ठीक, वैसे ही देखो यहाँ पर देखो ये मेथ है, ठीक, तो ये क्या होगा, टू मेथॉक्सी प्रोपेन। ठीक, आगे देखो यहाँ पर C two H five single bond O C H two C H two C H three, तो ये क्या होगा, एथॉक्सी प्रोपेन। ठीक है, तो इसमें ऑक्सी लगा देते हैं, एथॉक्सी मेथॉक्सी, है ना, वगैरह वगैरह। जो ऑक्सी अगर दिखे तो हमेशा याद रखना इसमें क्या आ जाता है, ऑक्सी। ठीक है, मतलब एल्केन में इसमें क्या होगा, एल्क प्लस ऑक्सी, इसीलिए इसको हम किस नाम से जानते हैं, इसको हम एल्कोक्सी नाम से जानते हैं। ठीक, अब बच्चों आइसोमेरिज्म के बारे में चलते हैं। तो देखो यहाँ आइसोमेरिज्म की बात करेंगे तो आइसोमेरिज्म ईथर में दो प्रकार के आइसोमेरिज्म होते हैं, एक फंक्शनल होता है और दूसरा मेटामेरिज्म आइसोमेरिज्म। फंक्शनल में क्या होगा कि monohydric alcohols since both have same general formula but different functional group.
देखो इसमें क्या होता है, जो मोनोहाइड्रिक अल्कोहल होता है और जो ईथर होता है, है ना, इन दोनों के जो अगर हम बात करें alcohol, since both have same general formula, इन दोनों का चाहे हम ईथर की बात करें या अल्कोहल की बात करें, इनका जनरल फॉर्मूला एक होता है, लेकिन इनका फंक्शनल ग्रुप अलग अलग होता है। जैसे हम बात करते हैं कि ये है हमारा ईथर, ठीक, और और ये है हमारा OH यानी अल्कोहल। तो इनका अगर हम बात करते हैं कि जनरल फॉर्मूला अगर इनका कहीं देखने को मिले, तो अगर किसी भी कंपाउंड का जनरल फॉर्मूला सेम है, है ना, और क्या होगा, लेकिन यहाँ पर फंक्शनल ग्रुप अलग अलग होगा, तो उसी को बोलेंगे फंक्शनल आइसोमेरिज्म ऑफ ईथर। जैसे हम यहाँ पर बात करते हैं C H three O C H three, तो डाईमेथिल ईथर, और यहाँ पर इसकी बात करते हैं तो क्या है, एथिल अल्कोहल, ठीक। यहाँ पर देखो क्या दिया गया, C H three O C H three C H two C H three यानी मेथिल एथिल ईथर, और यहाँ पर क्या है, C H three C H two C H two O H propanol one, ठीक है। तो हमेशा याद रखेंगे इसमें जो मोनोहाइड्रिक अल्कोहल होते हैं और जो यहाँ पर फंक्शनल आइसोमेरिज्म होंगे उनका जो जनरल फॉर्मूला होगा वो एक जैसा ही होगा, लेकिन इनके दोनों के फंक्शनल ग्रुप अलग अलग होंगे। ये चीज़ आपको बच्चों याद रखनी है, ठीक। आगे बात करते हैं, यहाँ पर मेटामेरिज्म की बात कर लेते हैं बच्चों, ठीक। मेटामेरिज्म में होता क्या है, compound having same molecular formula but different number of carbon atom. मतलब जब को जो कंपाउंड होता है उसका मॉलिक्यूलर फॉर्मूला सेम होता है, लेकिन different number of carbon atom, different number of carbon atom around the functional group, functional group के चारों ओर जो कार्बन एटम होंगे वो डिफरेंट कार्बन एटम होंगे, and group are known as metamerism, और इसे मेटामेरिज्म करते हैं और इसी फिनोमिना को मेटामेरिज्म भी हम लोग बोलते हैं, ठीक है। इसमें जैसे एग्जांपल की बात करते हैं तो C two H five single bond O C two H five, तो इसको बोलेंगे डाई एथिल ईथर, ठीक। और यहां पर देखो, अब देखो कंप्लीट सेम मॉलिक्यूलर फॉर्मूला, यहां पर दोनों का जो मॉलिक्यूलर फॉर्मूला है वो सेम है, लेकिन different number of carbon atom, carbon atom different हैं। अब यहां पर देखो जैसे C H three single bond O C H two C H two C H three, तो इसको बोलेंगे मेथिल प्रोपिल ईथर, ठीक। तो दोनों में क्या डिफरेंट है कि इसमें डिफरेंट है बस दोनों में कार्बन एटम, ठीक है, लेकिन मॉलिक्यूलर फॉर्मूला दोनों का एक जैसा है, चाहे आप देख लें, आराम से देख लीजिएगा इसको, ठीक है। तो इसे बोलते हैं मेटामेरिज्म। तो बच्चों बहुत इंपॉर्टेंट टॉपिक था ये हमारा, बोर्ड एग्जाम को देखते हुए तो बहुत इंपॉर्टेंट है, और इस लेक्चर को अभी हमने सिर्फ ईथर स्टार्ट किया है, इसके आगे के जो टॉपिक होंगे वो बहुत इंपॉर्टेंट होंगे। चैनल पे नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करिए, वीडियो को जितना हो सके लाइक और शेयर करिएगा। आज के लेक्चर में इतना ही, मिलते हैं नेक्स्ट क्लास में एक नए टॉपिक के साथ। Thank you for this class.